जो कंप्लेंट है उसको कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, खत्म कर रहा है। तो ये हमारे किसके लिए था, सोसाइटी के लिए। तो फिर से मैं एक बार रिपीट करता हूँ, होलसेलर कौन होगा, जो क्या करेगा, लार्ज क्वांटिटी खरीदेगा और स्मॉल क्वांटिटी बेचेगा। और उसके बेनिफिट क्या है, स्पेशल गुड्स खरीदता है वो, लार्ज क्वांटिटी खरीदता है, कम प्रॉफिट कमाता है, स्टोर करता है गुड्स को, वो दुकान पे सिर्फ सैंपल रखता है ये, और क्या करता है, परचेज कैश और क्रेडिट सेल्स और मोर कैपिटल रिक्वायर्ड। ठीक है, क्लियर है आपको। तो ये अभी हमने देखा होलसेलर एंड ट्रेड सर्विस के ऊपर। अब देखेंगे हम retailer trade and services. Retailer कौन होता है, वैसे तो आपको पता ही चल गया, ये क्या करता है, सीधा कस्टमर को सामान बेचता है। रिटेलर कौन होता है और रिटेलर कैसे मदद करता है हमारा होलसेलर का, मैन्युफैक्चरर का, सोसाइटी का, ये देखेंगे हम। इसके बाद ये वाला कॉन्सेप्ट हमारा एक पैरा खत्म हो जाएगा। सबसे पहले हमने क्या देखा था वैसे इस टॉपिक के अंदर, नहीं होलसेलर से पहले क्या करा था इसमें, जीएसटी को छोड़ दो और डिमांड हमने देखा था क्या कि मार्केट कितने लेवल पे था, रिलेशनशिप पे, याद है कुछ आपको? रिलेशनशिप पे हमारा दो था, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, लेवल पे तीन, लोकल, स्टेट और नेशनल। इसके बाद क्वांटिटी पे दो, होलसेलर, रिटेलर, ये देखा था हमने। इसके बाद का टॉपिक हमारा आज हमने देखा है इसके अंदर होलसेलर के क्या-क्या फंक्शन, मतलब क्या सर्विस प्रोवाइड करता है और कौन होता है। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे हम, आप नोट।